hello dosto, ये जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं ये मेरी जैकेट है और हो सकता है इसके बारे में जो बात मैं आपको बताने वाला हूँ तो तो उस बात को सुनकर आप मुझे पागल बोलें, लेकिन एक्चुअली पता है क्या है, मुझे क्या कभी-कभी क्या लगता है कि मेरे कपड़े भी मेरी बातें शायद सुनते हैं और उसी हिसाब से मेरे साथ रिएक्ट भी करते हैं। क्योंकि मेरा मानना है कि शुरुआती कई वीडियो में मैं जब ये जैकेट पहनी हुई थी तो मुझे कई लोगों ने टोका था कि मैं हर वीडियो में ये जैकेट क्यों पहनता हूँ। और ये बात जैकेट ने सुन ली, इसकी chain भी ख़राब हो गई, अंदर से जल भी गई और ताकि मैं इसे छोड़ दूँ। खैर मेरे दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे एक नए व्लॉग में। और आज के व्लॉग में आप देखेंगे मैं अपने जैकेट को रिपेयर करवाने के लिए लेके आया हूँ दिल्ली में एक शॉप पर, और जहाँ पे इसका chain का लॉक चेंज होगा और मेरी chain फिर ठीक हो जाएगी, अंदर से सिलाई भी करवानी है वो बाद में देखी जाएगी। ये देखिए यहाँ पे ना chain खड़ी सी हो गई है और इसको मतलब बंद करने में या खोलने में ऐसा जोर पड़ता है जैसा कि कुछ दस किलो का या दो किलो दो किलो पाँच किलो का बाट टांग रखा है इस पर, बहुत खिसकती नहीं और चलती नहीं है और टूटने के आसार लगते रहते हैं। और इसे ठीक करवाने के लिए मैं जिस दुकान पे लेके आया हूँ ये शाहदरे में हमारे पड़ोस में ही है और एक दुकान है और ये लोग chain when ठीक करते हैं। चूँकि ये टॉपिक कोई ख़ास नहीं है दोस्तों, लेकिन यहाँ पे मैं आपकी जानकारी के लिए एक knowlegde share करना चाह रहा हूँ। ये जो handle होता है इसको बताइए क्या बोलते हैं, नहीं पता होगा आपको, पता है, अच्छी बात है, मुझे नहीं पता था। इसको बोलते हैं स्लाइडर या zipper. तो अब ये भैया chain में ऊपर एक्सट्रीम टॉप पे एक कट लगा रहे हैं कैंची से, और यहाँ से chain को काट के इस स्लाइडर को निकाल देंगे और इसकी जगह दूसरा स्लाइडर डाल देंगे। और इस जहाँ से और दूस, वो दूसरा वाला जो स्लाइडर है वो जल्दबाजी में कहीं निकल के गिर ना जाए, इसके लिए यहाँ पे एक लॉक लॉक लगा देंगे। लॉक दिखाता हूँ आपको। और मेरी जैकेट का स्लाइडर रिप्लेस हो गया है और अब यहाँ पे ये ये होता है ये लॉक, अब ये लॉक लगेगा ऊपर chain में जहाँ से chain को कट कर दिया था, और एक ज़्यादा खर्चा होने से बच गया और हमारी जैकेट भी सही हो गई। इसको लगाना इतना ही आसान है, जहाँ से chain कट की थी वहाँ से chain में घुसा देंगे और प्लास से दबा देंगे। और ये जैकेट मुझको गिफ्टेड भी है और दूसरा कि इसको ज़्यादा टाइम भी नहीं हुआ, अभी पिछले साल ही मुझे मिली थी। और इसको फेंकने से तो मैं रहा, फेंकूँगा तो नहीं इसको मैं कैसे भी, अभी मतलब अभी तो नई है, नई सी है यार, अभी नहीं फेंकूँगा इसको।
सही हो गई है। तो बजाय पूरी chain निकलवा के रिपेयर करवाने के, अब अब आप यहाँ पे यहाँ, यहाँ देख लीजिए, ये बिल्कुल प्रॉपर आ रही है, पहले जो उठी हुई आ रही थी।
और ये रहा हमारा पुराना वाला स्लाइडर जो अब किसी काम का नहीं है, इसको फेंक देंगे। इस व्लॉग में इतना ही दोस्तों, मिलते हैं नए व्लॉग में, धन्यवाद।